दोस्तो वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब बेटन पर जरूर किलिक करें और इसके बाद घंटी के आइकन पर भी जरूर किलिक करें ताकि आपको मिले हमारी वीडियो सबसे पहले गुड़ाएमसी फ्रेंड्स दोस्तो आपने आएमसी जॉइन किया है ये सोच के कि बहुत से लोग आएमसी में लाखों करोन रुपे साल का कमा रहे हैं और आप भी कमा पाओगे लेकिन बहुत से लोगों के साथ ऐसा हो नहीं पा रहा है बहुत से लोग हैं जो हजारों रुपे महिने पर भी नहीं पहुँच पा रहे हैं बहुत से ऐसे लोग हैं जो अभी तक जीरो पे वैठे हैं समझ नहीं लग रही कि कैसे आगे बढ़ें आओ कुछ संभावनाएं तलाश करने की कोशिश करते हैं एक संभावना है कि अगर आप इस बिजनस को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इसकी अवेरनेस बढ़ानी होगी कैसे? एक एक्जेंपल आज इस वीडियो में डिसकस करता हूँ फेस्टिवल्स सीजन आ रहा है राखी आएगी, ईद आएगी, दिवाली आएगी, गुर्पुरब आएंगे, नया साल आएगा और क्रिस्मिस डे आएगा लोगों के बर्देज भी आते हैं, लोगों की वैडिंग अनिवर्स्रीज भी आती हैं घरों के महूरत भी होते हैं जहां भी आप रिष्टेदार के घर में, किसी दोस्त के घर में, किसी पडोसी के घर में कोई गिफ्ट लेके जाते हो तो आएमसी की प्रोड़क्ट्स लेके चले जाओ कुछ तो आपने देना ही था, कहीं तो पैसे खरच नहीं थे IMC की प्रोड़क्ट्स गिफ्ट कर दो बहुत फाइदे होंगे पहला फाइदा कि आप अपने जान पहचान वाले के घर में अच्छी प्रोड़क्ट और्गैनिक, हरबल, आयुर्वेदिक, सवदेशी पहुंचा रहे हो और उसके घर में हेल्थ अवेरनेस हो रही है उसके घर में नकली समान की जगा सही हेल्थी समान जा रहा है दूसरा फाइदा होगा आपका अपना बिजनस गुरो करेगा क्योंकि आपके आईडी पर परचेज होगी और आपको बिजनस वालिम पॉइंट्स यानि बीवी पॉइंट्स मिलेंगे और आपका लेवल भी रेज होगा आपको कैश बैक भी मिलेगा थर्ड फाइदा है कि आपके उस जान पहचान वाले को आपके भाई बहन को आपके पडोसी को रिष्टेदार को दोस्त को कुलीग को एक आइडिया मिल गया कि आइएंट्स की प्रोड़ेट्स भी गिफ्ट की जा सकती है अगर तो वो आइएंट्सी में है तो फिर खरीद के देना शुरू कर देगा और अगर वो I.N.C. में नहीं है तो आपको पूछेगा कि I.N.C. की प्रोड़क्ट्स क्यों और आपके पास एक बहाना मिल जाएगा अपनी बात करने का और लाइकली है कि वो आपके साथ आपके नेटवर्क में आपके डाउन लाइन में आ जाएगा आप अभी तक किसी हलवाई की मिठाई लेके जा रहे हैं मिठाई लोग खा कहां रहे हैं फेंक रहे हैं, बांट रहे हैं क्योंकि हर किसी को डाइप्टीस का डर है या डाइप्टीस है दूसरा अगर वो खा भी लेता है तो उसी हलवाई की मिठाई आगे बांटता है आपको भीच में क्या मिलने वाला है आप चॉकलिट्स दे रहे हो आप बजार से लेके कोई पैड जूसिस दे रहे हो खराब वाले, पानी वाले, अनहल्थी तो हमारे पास तो कितनी प्रोड़क्ट्स हैं अगर किसी को आप शैंपू दे देते हो तो वो भी तो उसके काम आएगा और उसको मज़ा भी आएगा और आपके साथ डिसकस भी करेगा मैं तो यही कर रहा हूँ शैंपू दे रहा हूँ हेर आइल दे रहा हूँ खीर दे रहा हूँ फलूदा दे रहा हूँ अगर बड़ा गिफ्ट देना है तो ब्रेसलेट दे रहा हूँ जूसिस देने है तो मैं हमालिन बेरी जूस दे रहा हूँ जीवन शक्ती रस दे रहा हूँ ऐलो वेरा दे रहा हूँ अगर आपको पता है कि उसके घर में कोई डिसीज है, कोई बिमारी है, तो आप उसके accordingly किट लेके जा सकते हो, शुगर है तो शुगर अवे किट ले जाएए, अगर आपने fat वहां दिखाई दे रहे हैं, मोटे दिखाई दे रहे हैं, तो फिर fat ओवे किट ले जाएए, जर्नल वेनलस के किट भी लेके जा सकते हैं, ध्याँ रखना, स्वार्थी बनके ना जाना, स्वार्थ पूरा हो जाएगा, ये मेरा वादा है, वेल दोस्तों आज के बाद मेरा आशिरवाद है कि आप जितना ज़्यादा बांटोगे उतना ज़्यादा पाओगे God bless you, good IMC